दिवाली पर सभी के घरों में चिवड़ा तो बनता ही है, क्यों ना इस बार हम boondi वाला चिवड़ा बनाएं। चलिए देखते हैं इस चटपटे कुरकुरे चिवड़े को कैसे बनाते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम करने रखा हुआ है और इसमें मैंने एक छन्नी डाली हुई है ताकि मैं जो भी फ्राइड आइटम्स है इसमें से डायरेक्टली निकाल सकूँ। मैंने सबसे पहले यहाँ पे मूंगफली को तलने के लिए रख दिया है। मीडियम टू लो फ्लेम पर आपको इसे कुरकुरी गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है और इसे निकाल कर एक एब्जॉर्बेंट पेपर पे रख दीजिए। अब मैंने कुछ रोस्टेड चना दाल यानी कि दलिया फ्राई किया है, इसे भी आपको गोल्डन फ्राई करना है। जब गोल्डन हो जाए तो आप इसे एब्जॉर्बेंट पेपर पे ड्रेन कर लीजिए। नेक्स्ट हम डालेंगे कुछ खोपरे की कतरन और इसे भी आपने बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, इसे भी फ्राई करके आप बाजू में रख दीजिए। अगर आपको लगता है आपका तेल ठंडा हो गया है तो थोड़ा गर्म कर लीजिए। फाइनली इसमें कुछ कड़ी पत्ते हम डालेंगे, उसे भी तल के बाजू में रख देंगे। अब मैंने यहाँ पे कुछ लहसुन की कलियाँ डाली है। लहसुन की कलियों को मैंने विद स्किन डाला हुआ है। आप चाहे तो छिलका निकाल सकते हैं, बट स्किन के साथ डालने पे इसका टेस्ट बहुत ही बेहतरीन आता है। इसे भी आप एब्जॉर्बेंट पेपर पे ड्रेन कर लीजिए। चलिए अब चूड़े की तैयारी करते हैं। एक बड़े से कढ़ाई में, पैन में मैंने यहाँ पे वन टीस्पून ऑयल लिया है, क्योंकि ऑलरेडी सारे आइटम्स फ्राइड है, तेल ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। इसमें मैंने हाफ़ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून धनिया पाउडर और वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर डाला है। फ्लेम को मैंने बिल्कुल स्लो पे रखा है, मसाले जलना नहीं चाहिए। इसे थोड़ा सा मिक्स करके यहाँ पे मैंने boondi जो रेडीमेड मैंने एक हलवाई की दुकान से ले आई थी, बस उसमें आपने इसे फ्राई करना है, रोस्ट करना है। बिल्कुल लाइटली आपको लो फ्लेम पर रोस्ट करना है। ये बहुत ही जल्दी कुरकुरी बन जाती है। रेडीमेड boondi कुरकुरी होती है, बस इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लीजिए। अब सारे जो भी फ्राइड आइटम्स है वो इसमें मिक्स कर लीजिए। थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून चाट मसाला, हाफ़ टी स्पून अदरक का पाउडर और नमक डाला है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। लो फ्लेम पर बस दो मिनट पकाइए, हल्के हल्के हाथों से इसे मिक्स कर दीजिए। तैयार है आपका क्रिस्पी कुरकुरा boondi का चिवड़ा। दिवाली पे पतले पोहे के चिवड़े सभी बनाते हैं। इसे भी एज अ साइड डिश रखिए, ये बहुत पसंद किया जाएगा। वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हैप्पी दिवाली।